आपका स्वागत है टारगेट Sarkari Naukri चैनल पर। मैं हूँ इरशाद अली। आज के इस वीडियो में हम कुछ बातें डिस्कस करेंगे आपकी परीक्षाओं की तैयारी को लेकर। साथ ही इस चैनल पर हम आपको किन परीक्षाओं की तैयारी या क्लासेस अब शुरू करने जा रहे हैं और किन विषयों को हम पढ़ाएँगे, इस बात का डिस्कशन इस वीडियो में रहेगा। जो लोग इस चैनल पर नए हैं, आपसे रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको समय से मिल सके। अगर हम बात करें इस चैनल की जर्नी की, तो हमने साल 2018 से इसकी शुरुआत की थी, जब आपका एलटी ग्रेड का नोटिफिकेशन आया था। उस नोटिफिकेशन के साथ में ही हमने आपको यहाँ पर क्लासेस अवेलेबल कराना शुरू कर दिया था। उसके बाद UP-TET, उसके बाद उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, उसके बाद खंड शिक्षा अधिकारी की क्लासेस हमने आपको इस चैनल पर प्रोवाइड कराई, जिसको आपने बहुत ज़्यादा पसंद किया। इन क्लासेस को हमने आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग के माध्यम से उपलब्ध कराया था, जिसमें मेरी केवल वॉइस ओवर, मेरी आवाज़ होती थी और इस आवाज़ के माध्यम से ही आप मुझे पहचानते हैं। आज से दो दिन पहले गुरु पूर्णिमा के दिन हमने अपना पहला फेस वीडियो अपलोड किया था चैनल पर। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझे पहले भी देखा होगा, एक सक्सेस स्टोरी की थी हमने अपूर्वा मैम की। अपूर्वा मैम अभी वर्तमान में एसडीएम के पद पर कार्यरत हैं। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है, चैनल पर जो है दूसरे चैनल का लिंक अवेलेबल है या डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। तो अभी तक हमारी क्लासेस जो हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग के माध्यम से आपको मिल रही थी, जिसमें मेरा केवल वॉइस ओवर होता था। लेकिन अब से जो क्लासेस आपको मिलना शुरू होंगी उसमें आपको वॉइस के साथ में फेस वीडियो, यानी आपको पूरा कॉम्बिनेशन, एक इंटरेक्टिव क्लास हम लोग अब बनाने जा रहे हैं और आपको प्रैक्टिस सेट्स, थ्योरी क्लासेस अब इस चैनल पर हम शुरू करेंगे इसी वीक से। इन परीक्षाओं की जो क्लासेस हमने आपको कराई थी, इनको आपने बहुत ज़्यादा पसंद किया। इनमें जो टीचिंग स्टाइल, जो टीचिंग मेथड हमने अप्लाई किया था किसी विषय को समझाने में, किसी टॉपिक को समझाने में, उसे आपने बहुत ज़्यादा पसंद किया, जिसकी वजह से आज तक आप हमसे जुड़े हुए हैं। और इस तरीके को अब हम और ज़्यादा अच्छा बनाने वाले हैं, क्योंकि ये इंटरेक्टिव क्लास रहेगी जिसमें मैं आपको सामने से पढ़ाऊंगा। इनको बहुत ज़्यादा हम अब क्रिएटिव बनाने वाले हैं इन क्लासेस को। एक एक टॉपिक को अब आपके जहन में ऐसा भर देंगे कि वो आपकी जॉब के जॉब को पाने में, ये एक किसी भी गवर्नमेंट जॉब को जो भी आप जिस परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे उसके selection पाने में बहुत हेल्पफुल होगा। साथ ही वो लंबे समय तक आपको चीज़ें याद रहेंगी, क्योंकि हो सकता है आप में से जो लोग पढ़ते हैं उन पढ़ने में क्या होता है कि हम लोग ज़्यादातर चीज़ों को क्या करते हैं, रटने की कोशिश करते हैं। ठीक है, फैक्ट पढ़ लिया, तथ्य को बार-बार रटते हैं, उसको उसके पीछे का क्या लॉजिक है उसको समझने की कोशिश हम कम ही करते हैं। तो किसी जो तथ्य निकल करके आते हैं वो उनके पीछे एक रीज़न होता है, ठीक है, उसके पीछे एक कहानी होती है जो हम आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाते हैं, जिसकी वजह से आप उनको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो ये क्रिएटिविटी हम जारी रखेंगे और इसको और अच्छे लेवल पर हम लेकर के जा रहे हैं इस बार।
क्योंकि इस तरीके से आप चीज़ों को, विषय को, थ्योरी को लंबे समय तक याद कर पाते हैं। साथ ही आपने जब इन परीक्षाओं की तैयारी इस चैनल से की, उसके बाद में आपके यहाँ से कई सारे स्टूडेंट्स के यहाँ से selection भी हुए हैं, एलटी ग्रेड में हुए हैं, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में और खंड शिक्षा अधिकारी में भी उन्हें काफ़ी हेल्प मिली है। तो जूनियर शिक्षक भर्ती की क्लासेस अब हमारी रिज्यूम हो जाएंगी, क्लासेस कंटिन्यू चलेंगी। साथ ही हम यूपी पीईटी, UP-PET की क्लासेस भी शुरू करने जा रहे हैं और इसके साथ यूपीटीईटी उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा की क्लासेस भी यहाँ चैनल पर शुरू करेंगे। उत्तर प्रदेश के वो सारे अभ्यर्थी जिन्होंने बीएड, बीटीसी, डीएलएड किया है, वो सभी इंतजार कर रहे हैं नई शिक्षक भर्ती का, जिसके बारे में सरकार के द्वारा पहले अनाउंस किया गया था कि इस वर्ष के अंत तक जो है एक नई शिक्षक भर्ती हमें देखने को मिलेगी। इस पर हमने दो दिन पहले बात की थी। हमने आपको बताया था कि इस भर्ती को लेकर सरकार की तरफ से, शासन की तरफ से या आयोग की तरफ से कोई ऐसे संकेत नहीं मिल रहे हैं कि ये भर्ती इस साल आ पाएगी, क्योंकि इनके अकॉर्डिंग जो यूपी टीईटी की परीक्षा है वो दिसंबर के मध्य कराने जा रहे हैं। अगर दिसंबर के मध्य होती है तो मुश्किल होगा इस साल ये भर्ती आना। इन्हीं सबको देखते हुए जो अभ्यर्थी हैं वो ये समझ गए हैं कि अगर अभी प्रयास नहीं किए गए, अपनी मांग नहीं उठाई गई नई शिक्षक भर्ती को लेकर के, तो बहुत मुश्किल होने वाली है नई शिक्षक भर्ती आने में यहाँ उत्तर प्रदेश में। इन सबको लेकर छात्रों की तरफ से नेतृत्व करता है बंटी पांडे जी, ये नेतृत्व कर रहे हैं। इन्होंने कहा है कि 2 अगस्त को वो धरना प्रदर्शन करने जा रहे हैं, जिसको अगस्त क्रांति का वो नाम दे रहे हैं, इसी नई शिक्षक भर्ती को लाने के लिए। क्योंकि अब अभ्यर्थी को ये समझ में आ गया है कि अगर अभी भी हमने प्रयास स्टार्ट नहीं किए, अभी अपनी मांगे अगर सरकार के सामने नहीं रखी, तो बहुत देर हो जाएगी इस भर्ती को आने में। देखने वाली बात होगी कि या शासन आपकी इन मांगों को स्वीकार करता है और इस साल इस भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो जारी करता है या नहीं। अगले महीने अगस्त में आपकी टीजीटी पीजीटी की परीक्षा है, जिसके लिए प्रवेश पत्र यानी एडमिट कार्ड्स कल वेबसाइट पर जारी कर दिए गए हैं। तो इन एडमिट कार्ड्स को आप डाउनलोड कर लीजिए और अपना जो फाइनल रिवीजन है इसको भी अब कर लीजिए।